नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा दूसरी के हिंदी विषय के पाठ सात, एकता का बल का अध्ययन करेंगे। बच्चों, आपको मालूम है एकता का क्या मतलब होता है? एकता क्या है? एकता किसे कहते हैं? एकता का अर्थ होता है मिलजुल कर रहना, अर्थात एक ही विचारधारा को लेकर चलना। एकता में बहुत अधिक बल होता है। जिस प्रकार एक लकड़ी के टुकड़े को कोई भी बच्चा आसानी से तोड़ सकता है, किंतु यदि इन्हीं लकड़ियों का गट्ठर बना दिया जाए तो उसे बड़े से बड़ा व्यक्ति भी नहीं तोड़ सकता। तो आइए आज हम लोग पाठ सात एकता के बल का अध्ययन करते हैं। इस कहानी में एक कबूतर है, एक चूहा है और एक बहलिया है। बहलिया का मतलब होता है शिकारी, जो जाल बिछाता है। जंगल में पीपल का एक पेड़ था। उस पेड़ पर बहुत से कबूतर रहते थे। कबूतर दिन भर भोजन की खोज में उड़ते रहते थे। बच्चों, खोज यानी तलाश करना। रात होने पर वे सब पीपल के पेड़ पर लौट आते। एक दिन की बात है, कबूतर भोजन की तलाश में उड़ रहे। थोड़ी दूर उड़ने पर एक छोटा कबूतर बोला, देखो, उधर देखो, धरती पर कितना दाना बिखरा पड़ा है। सभी कबूतर उधर देखने लगे। उन्हें धरती पर बहुत सा दाना दिखाई पड़ा।
वे धीरे धीरे नीचे उतरने लगे।
तभी एक बूढ़ा कबूतर बोला, ठहरो ठहरो, अभी वहां मत जाओ। जंगल में इतना दाना कहां से आया? दूसरा कबूतर बोला, कहीं से भी आया हो, आओ हम सब मिलकर दाना चुगे। कबूतर धरती पर उतर गए। वे दाना चुगने लगे, पर बूढ़ा कबूतर उनके साथ नहीं गया। वह दूर से ही देखता रहा। कबूतरों ने पेट भरकर दाना खाया। अब वे उड़ना चाहते थे, पर उड़ न सके। वे जाल में फंस गए थे। कबूतर चिल्लाने लगे, बचाओ बचाओ, हम जाल में फंस गए हैं।
तभी एक कबूतर चिल्लाया, उधर देखो, अरे अरे वह तो बहेलिया है, वह हमें पकड़ने आ रहा है। बच्चों, बहेलिया यानी शिकारी जो जाल बिछाते हैं। बूढ़ा कबूतर बोला, घबराओ मत, सब मिलकर ज़ोर लगाओ, जाल को लेकर एक साथ उड़ चलो। सभी कबूतरों ने मिलकर ज़ोर लगाया। जाल कुछ ऊँचा उठा तो कबूतरों ने और ज़ोर लगाया। अब कबूतर जाल लेकर उड़ने लगे। बूढ़ा कबूतर आगे आगे उड़ रहा था, सब कबूतर उसके पीछे पीछे थे। बूढ़ा कबूतर उन्हें लेकर बहुत दूर उड़ गया। उसने एक टूटे फूटे मकान की तरफ़ इशारा किया। वह बोला, यहाँ एक चूहा रहता है, वह मेरा मित्र है, वह हमारी मदद करेगा, यहीं उतर जाओ। बूढ़े कबूतर ने चूहे को बुलाया। चूहे ने जाल काट दिया। कबूतर जाल से निकल आए। उन्होंने चूहे को धन्यवाद दिया। सभी कबूतरों ने अब बूढ़े कबूतर से क्षमा मांगी।
और उसे धन्यवाद दिया।
बच्चों, आपको कहानी कैसी लगी? अच्छी लगी ना? आइए अब इससे संबंधित कुछ अभ्यास कार्य मैं आपको यहाँ करने को देती हूँ। नीचे दिए गए प्रश्नों के चार विकल्प दिए गए हैं। सही उत्तर पर सही का निशान लगाओ। पहला, कबूतर कहाँ रहते थे? अ, पीपल के पेड़ में, ब, नीम के पेड़ में, स, आम के पेड़ में, द, बरगद के पेड़ में। बिल्कुल सही, अ, पीपल के पेड़ में। प्रश्न दूसरा है, छोटे कबूतर ने धरती पर क्या देखा? अ, मोतियों के दाने, ब, अनार के दाने, स, अनाज के दाने, द, कांच के कंचे। जी हाँ, इसका उत्तर है स, अनाज के दाने। तीसरा है, बूढ़े कबूतर का मित्र कौन था? अ, सांप, ब, चूहा, स, नेवला, द, गिलहरी।
उत्तर है ब, चूहा। चौथा है, कबूतरों को पकड़ने कौन आ रहा था? अ, लुहार, ब, कुम्हार, स, सुनार, द, बहेलिया। उत्तर है द, बहेलिया। पांचवा है, बहेलिया ने क्या बिछाया था? अ, चादर, ब, चटाई, स, जाल, द, कंबल। उत्तर है स, जाल। प्रश्न है, सभी कबूतरों ने बूढ़े कबूतर से क्षमा क्यों मांगी? उत्तर है, सभी कबूतरों ने बूढ़े कबूतर से क्षमा मांगी क्योंकि उन्होंने बूढ़े कबूतर की बात नहीं मानी और वे जाल में फंस गए थे। इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है? उत्तर है, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि मिलजुल कर कार्य करने से हर समस्या का समाधान हो जाता है। एकता में बहुत बल होता है और हमें अपने बड़ों का कहना हमेशा मानना चाहिए। बच्चों, अब आपको मैं घर से करने के लिए कुछ कार्य दे रही हूँ, ठीक है? यह आपका गृह कार्य है। पहला प्रश्न है, जिस प्रकार कबूतर की मदद चूहे ने की, उसी प्रकार हमारी मदद कौन-कौन करते हैं? फिर से दोहरा रही हूँ, जिस प्रकार कबूतर की मदद चूहे ने की, उसी प्रकार हमारी मदद कौन-कौन करते हैं? अ, भोजन के लिए हमारी मदद कौन करता है? ब, स्वास्थ्य के लिए हमारी मदद कौन करता है? स, शिक्षा के लिए हमारी मदद कौन करता है? और द, कपड़ों के लिए हमारी मदद कौन करते हैं? तो बच्चों, इसमें जैसा मैं एक उदाहरण दे रही हूँ, शिक्षा के लिए हमारी मदद कौन करते हैं? शिक्षा के लिए हमारी मदद करते हैं शिक्षक। अब इसी प्रकार प्रश्न दूसरा है, पाठ में आए ड़, अढ़, त्र और छ वर्णों से बने शब्द खोज कर लिखो।
पाठ में आए ड़, ढ़, त्र और छ वर्णों से बने शब्द खोजकर लिखो। जैसे ड़ है यहाँ तो हमारे पाठ में आया है पेड़, तो इसी प्रकार आपको आगे के भी वर्णों को ढूंढकर और उससे शब्द बनाना है। प्रश्न तीसरा है, कबूतर और चूहे का चित्र बनाओ और उनसे संबंधित पाँच वाक्यों को लिखो। कबूतर और चूहे का चित्र बनाओ और उनसे संबंधित पाँच वाक्यों को लिखो। तो बच्चों, इस कार्य को आप अपने घर से कर कर लाना। फिर हम अगली कक्षा में मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।